हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करते हैं आप सभी अच्छे होंगे। साथियों, आज के इस वीडियो में हम आपसे बात करने वाले हैं मध्याह्न भोजन प्राधिकरण के एक नवीन योजना की। जी हाँ दोस्तों, ये योजना आने वाले समय में यानी जब भी लॉकडाउन या कोरोना के बाद जब बच्चे विद्यालय पहुँचेंगे तो उस समय यह योजना अपना मूर्त रूप ले लेगी। दोस्तों, इस योजना को ट्रायल के तौर पे प्रदेश के पंद्रह ज़िलों में लागू भी किया जा चुका है। अगर इन पंद्रह ज़िलों की बात करें तो उन ज़िलों में बहराइच है, बलरामपुर, बिजनौर है, चंदौली, चित्रकूट, फतेहपुर, कन्नौज, सहारनपुर, कुशीनगर, श्रावस्ती, सिद्धार्थनगर, लखीमपुर खीरी, ललितपुर, सोनभद्र और सुल्तानपुर शामिल हैं। तो इन ज़िलों में ये योजना क्रियान्वित हो चुकी है और भविष्य में जब भी विद्यालय में बच्चे आएंगे, विद्यालय रन करेंगे, तो उस समय इस योजना को निश्चित रूप से लागू करने की मध्याह्न भोजन प्राधिकरण ने तैयारी पूरी कर ली है। दोस्तों, यह योजना चाहे वो सहायता प्राप्त स्कूल हो या फिर सरकारी स्कूल हो, जो भी स्कूल हैं जो कक्षा एक से आठ तक हैं और मध्याह्न भोजन संचालित किया जाता है, उन जगहों पे ये योजना पूरी तरह से लागू होगी। अब आइए हम बात कर लेते हैं इस योजना के बारे में कि आखिर ये योजना है क्या। तो दोस्तों, यह योजना पूरे प्रदेश में लागू होनी है और इसमें प्रक्रिया ये है कि गाँव में डुगडुगी लगवाई जाएगी और डुगडुगी लगवा के मध्याह्न भोजन के बारे में विस्तार से बताया जाएगा कि इसमें क्या-क्या योजनाएं हैं और मध्याह्न भोजन के अंतर्गत क्या-क्या दिया जाता है। इसमें जो भी गांव के जागरूक या संवेदनशील जो ग्रामीण होंगे उनको इस माध्यम से इस मध्याह्न भोजन प्रक्रिया में उनको जोड़ा जाएगा, इन्वॉल्व किया जाएगा। इसमें इसमें उन जागरूक ग्रामीणों को मध्याह्न भोजन प्रक्रिया से जोड़कर और उनको विद्यालयों से जोड़ा जाएगा और उनका क्या काम होगा इस बारे में हम थोड़ी चर्चा कर लेते हैं। दोस्तों, जो गांव के जागरूक नागरिक जो आएंगे, इनसे जुड़ेंगे, उनका कुछ बखूबी काम बताया गया है मध्याह्न भोजन प्राधिकरण की तरफ से कि आपको करना क्या होगा। स्कूल में जो मध्याह्न भोजन की प्रक्रिया चलती है उसमें वो विभिन्न मुद्दों पे, विभिन्न बिंदुओं पे अपना फीडबैक देंगे और उस फीडबैक के लिए ही उनको स्कूलों से जोड़ा जाएगा। उसमें उनको करना क्या रहेगा, वो यही देखेंगे कि रसोई के ऊपर शेड है या नहीं है, बर्तन पर्याप्त है या नहीं है, जो राशन मंगाया जाता है वो समय से स्कूल में आ पाता है या नहीं आ पाता है, स्कूल में जहाँ खाना बनता है उसमें सफाई की स्थिति क्या है, साफ़ सफाई वहाँ है या नहीं है।
इन बिंदुओं पर वह अपना फीडबैक मध्याह्न भोजन प्राधिकरण और बेसिक शिक्षा विभाग को देंगे और इस फीडबैक के आधार पर विभाग तय करेगा कि आगे की उसकी कार्य योजना क्या होगी। तो दोस्तों, आप इसका उद्देश्य समझ ही गए होंगे। आप ये भी जानते होंगे कि यह आदेश जो है वो महानिदेशक स्कूली शिक्षा का है, तो निश्चित रूप से इसे लागू होना ही है। आप जानते हैं कि पंद्रह ज़िलों में पहले ही लागू हो चुकी है यह योजना ट्रायल के तौर पे, तो निश्चित रूप से जब भी विद्यालय खुलेंगे और बच्चे इस विद्यालय में आएंगे तो उस समय इस योजना का आपके भी विद्यालय में लागू होना तय माना जा रहा है। तो दोस्तों, सरकार की ये जो पहल है ये क्या रंग लाती है ये तो भविष्य के गर्त में है, भविष्य बताएगा कि यह योजना कहाँ तक सफल हो पाती है। फ़िलहाल इस योजना की सबसे बड़ी बात यही है कि गांव में डुगडुगी लगा के और उन संवेदनशील व्यक्तियों को विद्यालय में मध्याह्न भोजन से उनको जोड़ना है और उन्हीं से मध्याह्न भोजन की प्रगति और उसका फीडबैक लेना है। तो दोस्तों, कैसी लगी ये वीडियो आपको? अगर अच्छी लगी हो तो एक लाइक कीजिएगा, चैनल पर नए आए हैं तो सब्सक्राइब कीजिएगा और अपने दोस्तों को अवश्य शेयर कीजिएगा ताकि इसकी जानकारी उनको भी हो सके। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।